नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत के 5 राज्यों ने बढ़ाई चिंता, कई जगहों पर बढ़ाई गई सख्ती। भारत में पिछले कुछ दिनों से 5 राज्यों में कोरोना संक्रमण के मामले में रोजाना बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। बता दें, इन राज्यों में संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखकर ऐसी चर्चा शुरू हो गई है कि क्या देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर आ गई है। बता दें, महाराष्ट्र, केरल, पंजाब, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में कोरोना के मामले में अचानक बढ़ोतरी देखी जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार मौसम में कहीं कोई बदलाव के संकेत नहीं है। अधिकतम तापमान में भी धीरे धीरे वृद्धि होगी। अगले 5 दिनों तक मौसम साफ रहेगा। वहीं न्यूनतम तापमान में भी वृद्धि होगी। बता दें, मौसम में होने वाले बदलाव के समय डॉक्टर ज़्यादा सतर्क रहने की सलाह दे रहे हैं, क्योंकि इस वक्त ज़रा सी लापरवाही से बीमारी होने का खतरा है। 65,000 पारा शिक्षकों को मिली खुशखबरी। राज्य के समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत 65,000 पारा शिक्षकों के अलावा बीआरपी, सीआरपी तथा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों के शिक्षकों व कर्मियों को 5 लाख रुपए तक का बीमा होगा। बता दें, उन्हें आयुष्मान भारत योजना का भी लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में गठित कल्याण कोष सोसाइटी की पहली आम सभा की बैठक में इस पर आगे कार्रवाई करने का निर्णय लिया गया। बैठक को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा व्यवस्था स्थापित करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। अनुबंध शिक्षा कर्मियों की समस्याओं के समाधान के लिए भी हमारी सरकार गंभीर है। झारखंड में शिक्षकों की बहाली पर रोक। राज्य के 11 गैर अनुसूचित जिलों में हाई स्कूल शिक्षकों की होने वाली नियुक्ति तथा परीक्षा परिणाम जारी करने पर रोक लगा दी गई है। बता दें, कार्मिक विभाग ने महाधिवक्ता के परामर्श के बाद झारखंड कर्मचारी चयन आयोग तथा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को रोक संबंधी पत्र भेज दिया। इससे इन जिलों में सभी विषयों में रिक्त रह गए प्राथमिक शिक्षकों के आरक्षित पदों पर सीधी नियुक्ति तथा इतिहास नागरिक विषय में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लग गई है। प्राइवेट स्कूलों के बारे में सरकार ने लिया बड़ा फैसला। प्राइवेट स्कूलों को अब मान्यता या निबंधन के लिए जिला शिक्षा अधीक्षक के कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। बता दें, अब स्कूल निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के तहत ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को कल्याण कोष की बैठक के दौरान राइट टू एजुकेशन पोर्टल का शुभारंभ किया है। यह पोर्टल प्राथमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा तैयार किया गया है तथा विभाग की संयुक्त सचिव गरिमा सिंह इनकी नोडल पदाधिकारी बनाई गई है। बता दें, फिलहाल इस पोर्टल में स्कूलों के निबंधन को लेकर ऑनलाइन आवेदन से लेकर जिला प्रारंभिक शिक्षा समिति की उस पर स्वीकृति की प्रक्रिया पूरी होगी। स्कूलों को मान्यता संबंधित प्रमाण पत्र भी ऑनलाइन मिल सकेगा।
नई नीति से शिक्षा में गुणवत्ता लाने का प्रयास, राज्यपाल। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि जहां राष्ट्रीय शिक्षा नीति जनमानस की इच्छाओं के अनुरूप है, वहीं इसके माध्यम से स्कूली व उच्च शिक्षा में गुणवत्ता लाने का प्रयास किया गया है। मातृभाषा में बच्चों की पढ़ाई, व्यावसायिक व शोध आधारित उच्च शिक्षा पर अधिक जोर इसकी खास विशेषता है। बता दें, राज्यपाल ने सोमवार को भारतीय शिक्षण मंडल झारखंड प्रांत द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मातृभाषा का महत्व विषय पर आयोजित परिचर्चा के ऑनलाइन संबोधन में ये बातें कही। सड़कों पर जान ले रही तेज रफ्तार, इस पर रोक आवश्यक, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री सचिवालय में सोमवार को राज्य सड़क सुरक्षा परिषद की बैठक में प्रस्तुत आंकड़ों पर मुख्यमंत्री ने चिंता जताई। उन्होंने कहा कि सड़क हादसों की मुख्य वजह तेज रफ्तार है। गत वर्ष 2020 में कुल 4377 सड़क दुर्घटना हुई, जिसमें 3044 लोगों की मौत हो गई। सड़क हादसों की वजहों की पड़ताल की गई तो पता चला कि इन दुर्घटनाओं में 92% मामले तेज रफ्तार में वाहन चलाने के रहे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तेज रफ्तार पर रोक लगाने के लिए आवश्यक कदम उठाने के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया है। सरकार को है पारा शिक्षकों की चिंता, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार को पारा शिक्षकों की चिंता है, उनकी सभी समस्याएं दूर की जाएगी। उन्हें सेवानिवृत्ति लाभ, चिकित्सा सुविधा, ब्याज रहित लोन आदि सभी सुविधाओं पर शीघ्र निर्णय लिया जाएगा। बता दें, मुख्यमंत्री सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में पारा शिक्षकों, बीआरपी, सीआरपी तथा कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों के शिक्षकों व कर्मियों के कल्याण कोष को लेकर आम सभा की बैठक को संबोधित कर रहे थे। झारखंड के साथ सौतेला व्यवहार कर रही केंद्र सरकार, मिथिलेश ठाकुर। झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा कि केंद्र सरकार झारखंड के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। झारखंड की वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है, इसके बाद भी केंद्र यहाँ के खजानों को लूट रही है। हमारा बकाया लाखों करोड़ों रुपए का है, इस पर केंद्र सरकार की कोई प्रतिक्रिया नहीं है। अगर कहीं से भी पेयजल संकट की शिकायत मिली तो इसके लिए पदाधिकारी और अभियंता जिम्मेवार होंगे। झारखंड में 41 नए संक्रमित की पुष्टि हुई, जो रांची से 27, पूर्वी सिंहभूम 4, पश्चिमी सिंहभूम 3, देवघर 1, गुमला 1, लोहरदगा से 5 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 1,19,637 है, जबकि 1,18,103 लोग स्वस्थ हुए और 1,086 की मृत्यु हो गई। झारखंड में कुल एक्टिव केस 448 है। भारत में 10,493 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या 1,56,498 है। वहीं एक्टिव केस की संख्या 1,44,332 है।
जर्मनी में दिखेगा झारखंड की बेटियों का जलवा। टोक्यो ओलंपिक की तैयारी के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम जर्मनी रवाना हो गई है। बता दें इस टीम में झारखंड की निकी प्रधान और सलीमा टेटे भी शामिल हैं। यह टीम टोक्यो ओलंपिक की तैयारी को लेकर जर्मनी दौरे पर गई है। निकी प्रधान खूंटी की रहने वाली है, जबकि सलीमा टेटे सिमडेगा से ताल्लुक रखती है। भारतीय टीम जर्मनी में 4 मैच खेलेंगी। बता दी दोनों ही खिलाड़ियों को हॉकी झारखंड ने शुभकामना देते हुए कहा कि भारत टीम को विजय दिलाने में वे अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। रामगढ़ में कोयला के अवैध खनन के दौरान चाल धंसने से पति पत्नी की मौत। झारखंड के रामगढ़ जिले के लेयो में झारखंड उत्खनन परियोजना के बंद पड़े खदान में अवैध कोयला उत्खनन के दौरान बड़ा हादसा हुआ। बता दें चाल धंसने से पति पत्नी की मौत हो गई। मरने वालों की पहचान लाइयो रविदास टोला निवासी अनिल रविदास और उनकी पत्नी अंजलि देवी के रूप में हुई। घटना रविवार रात की है। सरना धर्म और इससे जुड़ा विवाद पर हेमंत सोरेन के दिए बयान से मचा बवाल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरना आदिवासी धार्मिक संहिता का मुद्दा उठाया है। बता दें हार्वर्ड कॉन्फ्रेंस से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग परिषद की बैठक में सोरेन ने सरना कोड पर अपनी बात रखी। उन्होंने झारखंड विधानसभा द्वारा भेजे गए प्रस्ताव पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करने का आग्रह किया है। इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री ने कहा कि सरना आदिवासी धर्म कोड को जनगणना 2021 में शामिल कराने के लिए सत्ता पक्ष के सभी विधायकों के साथ वे केंद्र सरकार और गृह मंत्री से मिलकर अनुरोध करेंगे। बताया गया है कि सरना एक धर्म है जो प्रकृतिवाद पर आधारित है और सरना धर्मावलंबी प्रकृति के उपासक होते हैं। विधायक ढुल्लू महतो मामले में हुई सुनवाई। झारखंड हाईकोर्ट में विधायक ढुल्लू महतो के खिलाफ चल रहे यौन शोषण मामले में सोमवार को सुनवाई हुई। यह मामला गवाह को विधायक के समर्थकों की ओर से मारपीट करने से जुड़ा है। बता दें जस्टिस आनंद सिंह की अदालत में मामले की सुनवाई हुई। अदालत ने राज्य सरकार को मामले में जवाब पेश करने को कहा है। अपने जवाब में यह बताने को कहा है कि गवाह की सुरक्षा के लिए अभी तक राज्य सरकार ने क्या कदम उठाया है। देवघर पेट्रोल पंप से अपराधियों ने लूटे 10 लाख। देवघर के जसीडीह थाना क्षेत्र स्थित मनिकपुर रेलवे ओवरब्रिज पर दिन दहाड़े एक सफेद रंग की बाइक पर सवार 3 अपराधियों ने जुबली पेट्रोल पंप मनिकपुर के अकाउंटेंट किसु समता को गोली मारकर 9,61,000 रुपये से भरे थैला लूट लिया। बता दें घटना के बाद अपराधियों की बिना नंबर की बाइक में ही चाबी टूट गई तो उन्होंने गाड़ी वहीं छोड़ दी और पेट्रोल पंप कर्मियों की बाइक से वे लोग भाग निकले। इको फ्रेंडली बाइक के साथ सीएम हेमंत सोरेन से मिले सरायकेला के कामदेव। सरायकेला खरसावां जिले के बासुरदा गांव निवासी कामदेव पान ने सोमवार को रांची स्थित मुख्यमंत्री आवास में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिले। इस दौरान कामदेव ने बैटरी से चलने वाली बाइक को सीएम को दिखाया। सीएम श्री सोरेन ने कामदेव के इस प्रयास की काफ़ी प्रशंसा की है।
डीजीपी नीरज सिन्हा को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी का अतिरिक्त प्रभार। डीजीपी नीरज सिन्हा को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी के डीजी का भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। बता दें, गृह विभाग ने सोमवार को इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी। नीरज सिन्हा 11 फरवरी को झारखंड के पुलिस महानिदेशक बनाए गए थे। इससे पूर्व वे जैप के डीजी थे और उस वक्त भी एसीबी के डीजी के अतिरिक्त प्रभार में थे। बता दें, डीजीपी बनने के बाद जैप व एसीबी की डीजी का प्रभार स्वतः समाप्त हो गया था। अब राज्य सरकार ने सोमवार को उन्हें एक बार फिर एसीबी के डीजी का अतिरिक्त प्रभार सौंप दिया है। कोडरमा झुमरी तिलैया में गौशाला की जमीन मापने गए अंचल कर्मियों से दुर्व्यवहार। कोडरमा डीसी के निर्देश पर इन दिनों झुमरी तिलैया शहरी क्षेत्र में जमीन संबंधित मामलों को लेकर जांच में तेजी आई है। साथ ही अब माफियाओं द्वारा विरोध भी शुरू हो गया है। बता दें, सोमवार को गौशाला समिति की जमीन की मापी करने गए अंचल कार्यालय की टीम के साथ दुर्व्यवहार हुआ है। कांग्रेस भवन में कांग्रेसी नेताओं का हंगामा। महंगाई और पेट्रोल डीजल के बढ़े दामों के खिलाफ रणनीति बनाने झारखंड कांग्रेस प्रदेश कार्यालय में जुटे कांग्रेसी नेताओं ने जमकर हंगामा किया। बता दें, झारखंड कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव की मौजूदगी में कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर व अन्य तथा प्रदेश प्रवक्ता आलोक दुबे व अन्य के बीच जमकर नोकाझोंकी हुई। हंगामा का कारण आपसी गुटबाजी बना जा रहा है। सोमवार को झारखंड प्रदेश कांग्रेस डॉक्टर रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में कांग्रेस नेताओं की बैठक आयोजित हुई थी। रांची में बच्चा चोरी करते महिला पकड़ाई। रांची सदर थाना इलाके के गौस नगर में एक महिला को स्थानीय लोगों ने बच्चा चोर के आरोप में पकड़ा और पुलिस को सौंप दिया है। बता दें, महिला को उस समय पकड़ा गया जब वह मोहल्ले के एक बच्चे को गोद में उठाकर ले जा रही थी। इसी बीच बच्चे की मां की नज़र उस महिला पर पड़ी और मोहल्ले वालों को इसकी जानकारी दी। मोहल्ले वालों ने महिला को पकड़ा और उससे पूछताछ की, लेकिन संतोषजनक जवाब न मिलने के कारण इसकी सूचना पुलिस को दी गई। रांची विश्वविद्यालय ने जारी की 67 गोल्ड मेडलिस्ट की सूची। रांची विश्वविद्यालय ने 34वां दीक्षांत समारोह को लेकर गोल्ड मेडलिस्ट की सूची जारी कर दी है। बता दें, 67 विद्यार्थियों की सूची जारी की गई है। बता दें कि दीक्षांत समारोह के लिए 1 मार्च की तिथि निर्धारित की गई है। ऑफलाइन समारोह में सिर्फ 67 विद्यार्थी को ही बुलाया गया है। इसके अतिरिक्त किसी भी छात्र को ऑफलाइन कार्यक्रम में शामिल नहीं होना है। खूंटी जिले में अब तक 382 किसानों का कृषि ऋण माफ। कृषि ऋण माफी योजना के तहत खूंटी जिले के 382 किसानों को अब तक लाभान्वित किया जा चुका है। बता दें, इन किसानों के सारे आवश्यक कागजातों की जांच पूरी कर उपायुक्त द्वारा इनके आवेदन एफटीओ यानी फंड ट्रांसफर ऑर्डर के लिए अग्रसारित किया गया है। जिले में अब तक कुल 14,900 किसानों ने कृषि ऋण माफी के लिए आवेदन ऑनलाइन अपलोड किए हैं।
पेट्रोल डीजल के मुद्दे पर 3 दिनों तक आंदोलन करेगी झारखंड कांग्रेस। पहले किसान आंदोलन और अब पेट्रोल डीजल के दर में बढ़ोतरी के खिलाफ झारखंड कांग्रेस ने आंदोलन की घोषणा की है। बता दें, कांग्रेस ने 3 दिवसीय कार्यक्रम तय किया है। इसके तहत 25 फरवरी को हर जिला में प्रेस कॉन्फ्रेंस, 26 फरवरी को मशाल जुलूस और 27 फरवरी को जिला मुख्यालयों पर कांग्रेस धरना देगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने सोमवार को इसकी घोषणा की है। कोरोना के नई स्ट्रेन को लेकर झारखंड सरकार अलर्ट। महाराष्ट्र, केरल आदि राज्यों में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए झारखंड में भी सतर्कता बढ़ी है। बता दें, विशेषज्ञों के स्तर पर भी कहा गया है कि कोरोना वायरस की नई स्ट्रेन ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकती है। ऐसे में कोरोना के नए रूप के प्रति भी हर स्तर से सतर्कता जरूरी है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के निदेशक रविशंकर शुक्ला ने कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर सभी उपायुक्तों को अलर्ट किया है। हाई कोर्ट के समक्ष भारत का राजपत्र लिखा शिलापट स्थापित करने को लेकर हंगामा। राजधानी रांची के झारखंड हाई कोर्ट परिसर में पुलिस के उस समय हाथ पांव फूल गए जब 22 जिलों से पड़हा पंचायत के प्रतिनिधि भारत का राजपत्र का खुदा हुआ शिलापट स्थापित करने के लिए हाई कोर्ट के गेट नंबर 1 के समीप डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रतिमा के सामने स्थापित करने के लिए पहुंचे। दरअसल हाई कोर्ट के समक्ष भीड़ देखते हुए स्थानीय थाना पहुंची और उन्हें वहां से हटाने का प्रयास किया, लेकिन पड़हा जनजाति के लोग नहीं माने, जिसके बाद आनन फानन में 5 थानेदार, डीएसपी, एसडीओ और एसपी पहुंचे और 3 घंटे के मकसद के बाद उन्हें वहां से समझा बुझाकर हटाया गया। धन्यवाद।